होली का तेहार आने वाला है चुनाब भी अब समाप्त हो चला है अब किस तरह लोग आगामी तेहार की तैयारियां कर रहे हैं और महेंगाई क्या असर डाल रही है जानते हैं जनता के मन की बात के मैगाई का शर्तों गोई नहीं हुआ इस तरह और बलके समाज में तूने उठ्साथ रूली मनाई जाए हैं युँए तो किसानों का काम चलना है क्यूंक नहीं है अग्याय को कदाए है कि गुलागी गुडाई है यह होमें पानी लगना तो चलना है इसलिए ढूआ मार्गिट तो सस्ता ही है इस पर महगाई यारोज का रगाट असर नेने भड़ा और हुली का तरहा आने वाला है उसको लेगे क्या तजारियां चलनी है आ यह उचीदी के अब तो फुलारी जाएंगे जिए अब और यह जो आप सुआ पक्राइगा अब फुट्स एवी तो हुआ इस तेहर पर महहाई पर महेंगाई का असर तफैरहर है मार्गेट में महंगाई पर थोड़ी बहुत हो जाती है। आम आम यह वीसे पर गया यह खलग बात आखे लें। टोड़ा सीजन हो तो भाई महंगाई बढ़ जाती है। जैसी वरी है विक्री बगेरा आपके ही सब्सक्ताइशों। क्यों दो दो गाहा है और होली का तेवार आने वाला है क्या होली के लिए कि लिए चिज परेसां ने है जंता के लिए सारी चीज उसी तरह के लिए दिए तो सरकान ने पिपच्छो ने एक बुद्द बना रख्णाविक ने धहीं है कोई चुछ नहीं है लोग कह रहें कि तो पहले से खरिदारी होती थी हुद्धि वेजे से तो हर फुरा हलका चला है दुकान दारी भी नहीं है राग बजार में जीचता नहीं है कि अपया को खुप पुप एंदारी ते अभूली मनाई याब नर्वीक तरीका ते अभूली मनागें खुब बैन भेती हुप अपनी नरंग में मस्त होके और इस पहला सब रो तरीका ते होली मनाँगें कुब आनन्दा हब जाए है से अभेज शे अबे धितारीक उमर गई ब